हेलो दोस्तों, welcome Technical Anis में एक बार फिर से हम आपके लिए एक video लाए हैं जिसका टॉपिक है बिग ग्रुप के Rewards को आप कैसे मेंबर्स या फ्रेंड या दोस्तों में कैसे send कर सकते हो, वो भी आसानी के साथ। आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, बस हमारे video को आपको पूरी तरह से शुरू से अंत तक देखना होगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो गाइज मैं बतला दूं कि जैसे Ambassador में कुछ Rewards मिलते हैं, Ambassador कुछ दिन पहले प्रोजेक्ट चल रहा था और अभी भी चल रहा है, कुछ लोगों को शो कर रहा है, कुछ लोगों को नहीं शो कर रहा है। तो ऐसे कई सारे Rewards आपको मिलते हैं, for example top group rewards और वीकली टारगेट भी, कई तरह के Rewards आपको रिवार्ड सेंटर में मिलेंगे। तो उस Rewards को आपको फ्रेंड या दोस्तों में कैसे send करते हैं, या फिर जो भी एडमिन आपके प्लॉट पर ज़्यादा टाइम देते हैं, आप अपनी तरफ से उसको Rewards कैसे send करते हैं, तो मैं आपको इस video में पूरी तरह से बताऊंगा। शुरू से अंत तक आपको मैं इस video में बतलाने वाला हूं कि कैसे आप दोस्तों या फ्रेंड को कैसे reward send कर सकते हो। तो इस video के साथ, हमारे video के साथ बने रहें और कहीं ना जाए। अगर आप इस video को मिस करोगे तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हैं या न्यू विजिट किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो हमारा नेक्स्ट video है, नेक्स्ट ट्यूटोरियल है, वो आप मिस बिल्कुल ना कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बतलाता हूँ कि आप IMO team की तरफ से मिले हुए Rewards या फिर डायमंड को आप किसी फ्रेंड्स को कैसे शेयर करते हैं और इसकी क्या रूल्स है, क्या रेगुलेशन है, सब कुछ मैं आपको इस video में बतलाने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले मैं IMO पर क्लिक करता हूं, उसके बाद मैं आपको बतलाता हूं कि क्या है, आप किसी को फ्रेम कैसे send कर सकते हो, क्या रूम क्राइटेरिया है, उसको कैसे अपनाएं, वो सारा कुछ मैं आपको इस video में बतलाने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले मैं IMO पर क्लिक करता हूं, उसके बाद मैं चलता हूं किसी भी ऑनर ग्रुप में। तो गाइज़ आपको याद रहे कि आप ऑनर वाला ही ग्रुप से आप send कर सकते हो। अगर आपके पास Rewards का ऑप्शन है और उसमें Rewards पड़ा हुआ है तो आप ऑनर वाले ही आईडी से आप किसी को send कर सकते हो। तो चलिए मैं इस ग्रुप पे चलता हूँ। फ्रेंड्स फॉर लाइफ पर मेरा ग्रुप है और ये मैं इसमें ऑनर हूँ। उसके बाद फिर यहाँ प्लस आइकन पर आपको क्लिक करना होगा, फिर voice club, I mean voice room, voice club का यहाँ पर दिखने को मिल रहा है, लेकिन ये वॉइस रूम है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि वॉइस रूम ओपन हो जाता है। हमारा वॉइस रूम ओपन हो चुका है। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर कुछ ऐसे Rewards होते हैं जैसे Ambassador या फिर आपको टॉप ग्रुप का Rewards या फिर फ्रेम, ऐसे कई सारे Rewards होते हैं, वो कहाँ पे आपको मिलेगा। जो IMO टीम की तरफ से न्यू Rewards आया है, जो जिसमें आपको सिर्फ प्लॉट पर टाइम देना है, रूम क्राइटेरिया को फुलफिल करना है, उसके बाद फिर आपको वो Rewards मिलता है। तो चलिए मैं आपको दिखलाता हूँ कि वो Rewards कहाँ से आपको मिलता है। तो सबसे पहले हमको जाना होगा इस पर, ये आप देख सकते हैं ब्लू कलर का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस ब्लू कलर के ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद फिर हम यहाँ पर आते हैं reward सेंटर में। फिर यहाँ पर देख सकते हैं वीकली लेवल टास्क, इसी में आपको एक एम्बेसडर का ऑप्शन आएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं व्यू करके आपको दिखा दूँ कि कुछ दिन पहले इसमें एम्बेसडर का ऑप्शन था और इसमें एम्बेसडर का भी Rewards आपको देखने को मिलता है। जैसे, जैसे आप देख सकते हैं welcome imo welcome ambassador, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ पॉइंट होता था, 300 पॉइंट पर आपको इतना मिलता था, इतना डायमंड मिलता था। तो ये डायमंड सबको आपको कैसे send करना है, आपके reward सेंटर पे ये सारा डायमंड और फ्रेम आ जाएगा, लेकिन आप इसको कैसे send करोगे किसी भी फ्रेंड को, तो यही पर हम आपको इस वीडियो में बतलाने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप करके, ताकि आपको किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम का सामना न करना पड़े। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, reward सेंटर पर क्लिक करना है। Reward सेंटर पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर देखने को मिलता है फ्रेम। जो एक फ्रेम बचा है हम किसी को भी ये send करेंगे ये फ्रेम, और आपको मैं दिखलाऊंगा। उससे पहले मैं आपको बतला दूं कि जब तक कोई भी मेंबर आपके ग्रुप में एक घंटा या दो घंटा प्लस आपके ग्रुप में टाइम नहीं देता है, जैसे मान के चलो अगर दो घंटा टाइम दे देता है तो आप उनके पास बहुत सारे एक्सपी जमा हो जाते हैं और उसको ब्रॉड पर चैट रूम पर आपको टाइम देना होगा मिनिमम टू आवर्स। ओके, दो घंटा अगर वो आपके चैट रूम पे दे देता है तो उसका जो भी फंक्शन होता है वो ओपन हो जाता है। फिर आप उसको डायमंड या फिर फ्रेम कैसे send कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं देख सक देखा देता हूँ आपको कि reward सेंटर पर मैं आया हूँ। उसके बाद यहाँ पर एक फ्रेम है, इस फ्रेम को हमको किसी को भी देना है। तो चलिए मैं इस फ्रेम पर पहले क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर कुछ लोगों का नाम यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कुछ लोगों का यहाँ पर नाम शो कर रहा है और यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो जिसको इतने सारे ई एक्स पी मिला है वही को आप दे सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक फर्स्ट नंबर पर आपको देखने को मिल रहा है, इसको पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद ये जो बैच है ये हम इसको send कर देते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इस पर क्लिक किया। उसके बाद आप गौर से देखें फिर आपको समझ में आ जाएगा। असिस्ट अनीस, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। ओके, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर reward कंडीशन भी दिया हुआ है, एडमिन, मेंबर, इलाइट।
आप ऑनर को नहीं दे सकते, हम अपने आप को खुद नहीं रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर reward कंडीशन दिया हुआ है ऑलरेडी कि ये इतने ही लोग ले सकते हैं, मेंबर ले सकते हैं, एडमिन ले सकते हैं, इलाइट ले सकते हैं, जो कि यहाँ पर टाइम दिए हैं, अच्छा टाइम दिए हैं ब्रॉड पर, वही सब ले सकते हैं। दो घंटा प्लस देना पड़ेगा आपको टाइम। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको करना होगा इस पर क्लिक सेंड पर। तो यहाँ पर आप जैसे सेंड करेंगे तो आप देख सकते हैं कि वो rewards उनके पास जा चुका है और यहाँ पर खाली हो चुका है। तो मैं आपको दिखला दूँ कि ये reward कैसे हमारे जो दूसरे मेंबर हैं उसको कैसे मिला है। तो मैं सबसे पहले इस पर क्लिक करता हूँ और दिखलाता हूँ उसी मेंबर के प्रोफाइल पर क्लिक करके। असिस्ट अनीस को मैंने दिया था यह rewards, तो इस पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद मैं चलता हूँ बैच के ऑप्शन पर, ऑनर बैच। ओके, लास्ट में हम देख सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं और लास्ट में मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये देखिए, ये आप देख सकते हैं एक्सीलेंट। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बैच उनको रिसीव हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सीलेंट एडमिन लेवल फाइव, तो ऐसा बैच उनको रिसीव हो चुक हो चुका है। तो ऐसे ही आप चाहोगे तो बैच किसी को भी सेंड कर सकते हो अगर आपके पास rewards है। आपको बैच के बाद मैं फ्रेम दिखाता हूँ कि फ्रेम आप कैसे सेंड कर सकते हो किसी को। तो फ्रेम सेंड करने के लिए आपको सेम सेम प्रोसेस है, उसी पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद फिर आप यहाँ reward सेंटर में देखें कि कौन-कौन सा rewards आपको यहाँ पर दिखने को मिला है। और यहाँ पर क्या होता है ना कि rewards कुछ टाइम लिमिट के लिए होता है। यहाँ पर जैसे देख सकते हैं कि एक फ्रेम है, ठीक है, ये फ्रेम भी टाइम लिमिट के लिए है, सात दिन के लिए है और ये चार अप्रैल मतलब एक अप्रैल से पहले पहले तक इसको सेंड करना होगा। अगर नहीं सेंड करोगे आप तो ये ऑलरेडी इनवैलिड हो जाएगा, ये कोई काम का नहीं रहेगा, ये यहाँ से गुम हो जाएगा, ठीक है। तो ये फ्रेम आप कैसे सेंड कर सकते हो, जैसे देख सकते हैं कि इस पर क्लिक करना है आपको, ओके। उसके बाद फिर देखना है कि एलिजिबल मेंबर कौन-कौन सा है यहाँ पर, ठीक है, एलिजिबल मेंबर। चलिए मैं अपने आप पर ये फ्रेम को डाल के दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ किसी पर भी आप फ्रेम को दे सकते हो, लेकिन चलिए मैं आपको दिखलाता हूँ कैसे फ्रेम को आप देते हैं किसी पर। उसके बाद ये ब्लू टिक जो आपको देखने को मिल रहा है, इस ब्लू टिक पर क्लिक करना है, ओके। उसके बाद यहाँ सेंड के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो ये क्या होगा, ये सेंड हो जाएगा अपने आप में। देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ से आपको चेंज हो गया, मैंने कुछ नहीं किया बट फ़ौरन ये क्या हुआ कि ऑटोमेटिकली ये फ्रेम लग गया इसमें, ओके। ऐसे ही आप चाहोगे लगा सकते हो। अगर आप चाहोगे, आप चाहते हो कि आप चाह, ये करना चाहते हो कि हमको डिफरेंट फ्रेम लगाना, हमारे पास कितनी फ्रेम है, तो आप ये देखने के लिए आप अपने प्रोफाइल पे क्लिक करें, फिर व्यू प्रोफाइल पे क्लिक करें। उसके बाद आप क्या करें, प्रिविलेज डेकोरेशन पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे आपके आपको यहाँ पर फ्रेम देखने को मिलेगा। जितना भी इवेंट में आप पार्टिसिपेट करते हो तो आपको जो भी फ्रेम मिलता है वो सारा कुछ आपको यहाँ देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे मान के चलो कि आप ये फ्रेम लगाते हो या ये फ्रेम लगाते हो, एक्सीलेंट मेंबर का लगाते हो, तो इस पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। यूज़ पर क्लिक कर देना है। फिर क्या होगा कि ये ऑटोमेटिकली ये फ्रेम लग जाएगा। फिर अगर दूसरा चेंज करना है फ्रेम को तो इस पर क्लिक करना है, फिर व्यू प्रोफाइल पे क्लिक करना है, फिर प्रिविलेज डेकोरेशन पर क्लिक करना है। फिर आपको अगर ये मार्केस वाला फ्रेम लगाना, मार्केस पर क्लिक करना है, फिर यूज़ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, फिर ऑटोमेटिकली ये चेंज हो जाएगा फ्रेम। ऐसे चाहोगे तो आप फ्रेम भी चेंज कर सकते हो। तो गाइस ये रहा हमारा वीडियो और हम अगले वीडियो के साथ आपके साथ मिलते रहेंगे। फिर जब तक के लिए बाय बाय, क्योंकि हम आपके लिए यूज़फुल वीडियो लाते रहते हैं। अभी फ़िलहाल हमारे इस ब्रॉड पर डायमंड का वैलिडिटी जो था वो ख़त्म हो गया, इसलिए मैं आपको यहाँ पर डायमंड सेंड करने का तरीका नहीं बताया हूँ। बट सेम सेम वैसे ही होता है, बस आपको प्लस आइकन पर क्लिक करना है और फिर जा कर के उस पर जितना ज़्यादा आप करोगे, इंक्रीज़ करते जाओगे उतना उतना, उसके बाद फिर वहाँ से आप डायमंड किसी को सेंड कर सकते हो, ठीक है। याद रहे कि दो घंटा हर हाल में वो बंदा आपके ग्रुप में टाइम देना चाहिए, तभी आप उसको डायरेक्टली उसके अकाउंट में सेंड कर सकते हो। तो चलिए गाइस, हम मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल वीडियो के साथ। जब तक के लिए bye bye and take care.